आज की यह वीडियो BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर के उन सभी छात्राओं के लिए है जिनका सब्जेक्ट होम साइंस यानी कि गृह विज्ञान है। तो गृह विज्ञान वाली जितनी भी छात्राएं वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए, आप चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी के छात्र आए छात्राएं हों, और आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी इस वीडियो से, क्योंकि इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपको बताने वाले हैं जो आपके एग्जाम के नज़रिए से मोस्ट इंपॉर्टेंट हो और परीक्षा में कई बार प्रश्न पूछे जा चुके हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सेमेस्टर आपका फर्स्ट है, सब्जेक्ट आपका गृह विज्ञान यानी कि होम साइंस है और प्रश्न पत्र पेपर का नाम fundamentals of nutrition and human development है। पचहत्तर नंबर का पूर्णांक होता है, समय दो घंटे या फिर तीन घंटे, अलग अलग यूनिवर्सिटी में अलग अलग रूल्स हैं, उसके हिसाब से हो सकता है, लेकिन क्वेश्चन सिमिलर होंगे। ठीक है, तो पहला प्रश्न है भैया अति लघु उत्तरीय का कि गृह विज्ञान की उपयोगिता। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है भैया, जो गृह विज्ञान आप पढ़ने जा रहे हैं आप सभी छात्राएं, तो गृह विज्ञान की उपयोगिता क्यों है, यह क्यों जरूरी है? ठीक है, तो इसके बारे में प्रश्न है। तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे भैया, गृह विज्ञान जो होता है ना, आपको चीज़ों को उपयोग करने की कला सिखाता है, मतलब कि कौन सी चीज़ किस प्रकार से उपयोग की जाती है घर वाली। ठीक है, तो इसमें ये होता है जिससे कि चारों ओर एक संपूर्ण सुव्यवस्थित सुंदरता और आनंदमयी वातावरण के निर्माण में सहायता मिलती है। ठीक है, तो गृह विज्ञान आपको उन सभी चीज़ों की उपयोग करने की कला सिखाता है जिससे आपकी जो चारों ओर सुंदरता है, सुव्यवस्थित तरीके हैं, सुंदरता है और आनंदमयी वातावरण है, इससे इसका निर्माण होता है। ठीक है, तो गृह विज्ञान ये ये सारी चीज़ें जानकारी आपको और ये सब सिखाता है। ठीक है, इसके साथ ही वह घर की देखभाल से संबंधित वैज्ञानिक जानकारियाँ भी प्रदान करता है। ठीक है, तो कुल मिला के गृह विज्ञान का मतलब यह घर गृहस्थी की जितनी भी चीज़ें हो गई उसके बारे में अध्ययन करना, और गृह विज्ञान ये सिखाता है कि आप किसी चीज़ को कैसे सुव्यवस्थित कर सकते हैं। ठीक है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, तो सिंपल सा उत्तर आप लोग समझते भी होंगी और आप लोग काफ़ी स्मार्ट तो हैं ही और साथ साथ में काफ़ी आप लोग टैलेंटेड भी समझ गए होंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा कह रहा कि खाद्य एवं पोषण का अर्थ बताइए। तो इस प्रश्न का मतलब ये हुआ, ठीक है, कि जैसे कि खाद्य एवं पोषण, ठीक है, यानी कि आपके खाने वाली चीज़ें और जिससे आपको पोषण मिले उससे संबंधित क्वेश्चन है। तो ये बहुत ही पॉपुलर जो आप लोग खाते हैं, बनता है, ठीक है, तो वो आपके जो खाने वाली चीज़ें उसमें पोषण के बारे में है, मतलब कि पोषण उससे आपको कितना न्यूट्रिशन मिल रहा है, ठीक है, उस खाने से, उसके बारे में लिखना है। तो सिंपल सा अर्थ है, कोई भी आप लोगों को टेंशन लेने वाली आवश्यकता नहीं है। सिंपल सा खाद्य का मतलब जो आप लोग रोटी, दाल, चावल जितना भी कुछ भी खाने वाली चीज़ खाते हैं, ठीक, खाने के बाद आपको उससे क्या मिलता है, पोषण मिलता है, कुछ आपको एलिमेंट्स मिलते हैं जो आपके पोषण आपके शरीर के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, आपके शरीर के लिए ज़रूरत होती है, ठीक है, पोषक तत्वों की वो मिलता है खाद्य से, खाने से। तो सिंपल सा उत्तर लिख देंगे। अगला प्रश्न है कि भोजन पकाने की विभिन्न विधियां बताइए। तो भोजन पकाने की विधियां आप सभी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन हो, आप सभी अच्छे जानते होंगे। भोना जो भोजन है वो आप लोग पहला तो नंबर है, आप लोग उबाल के पका सकती हैं, ठीक है, भोजन आप लोग तल के कर सकती हैं, ठीक है, भोजन आप लोग ठीक है, भाप से पका सकते हैं, यानी कि बहुत सारी अलग अलग विधियाँ हैं जिनके माध्यम से भोजन पकाया जा सकता है। और इस प्रश्न का उत्तर मुझे बताने की आवश्यकता नहीं, आप लोग अच्छे से जानते हैं कि तल के, भूज के, ढीन के, ठीक है, भून के और भाप देकर कई सारे माध्यम से भोजन पकाया जा सकता है। तो यही सब आपको लिखना, कुछ और नहीं लिखना, पूरे नंबर मिलेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया खाद्य अंकुरण, अंकुरण का मतलब होता है बीज से संबंधित है, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार परीक्षा में आ चुका है तो इसको भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। मैं आप सभी को भरोसा भी दिलाता हूँ कि जो जो मैं प्रश्न बता रहा हूँ अगर इनको आप तैयार करके जाएंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा आपकी परीक्षा में हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। और इन सभी का जो प्रश्न का उत्तर है वो आपको कैसे मिलेगा वो भी हम आपको बताए दे रहे हैं, सिंपल सा, ठीक है। चलिए पहले क्वेश्चन पे फोकस कर लेते हैं, कौन कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। खाद्य किण्वन क्या होता है भैया? तो खाद्य किण्वन में ये होता है, ध्यान से सुनेंगे, चलिए आप खाद्य किण्वन के आप लोग परिभाषा भी देख लीजिए, यहाँ पर प्रस्तुत है, ध्यान से सुनेंगे, ठीक है। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, ध्यान से सुनेंगे आप सभी, ठीक है। खाद्य किण्वन जो है ना वो रोगाणुओं का उपयोग करके भोजन बनाने या भोजन के गुणों को बदलने की एक प्रक्रिया है। और कई जो संस्कृतियां हैं इन्होंने खाद्य पदार्थ को संरक्षित करने के लिए उन्हें, ठीक है, किन, ठीक है, किण्वित करना शुरू कर दिया है। उदाहरण के लिए सब्जियों को किण्वित करने से कठोर सर्दियों वाले स्थान में रहने वाले, ध्यान से सुनेंगे, कठोर सर्दियों वाले स्थानों में रहने वाले लोगों को इन्हें साल भर खाने की अनुमति मिलती है। जैसे कि पनीर एक किण्वित भोजन है जो अपने पिछले रूप दूध की तुलना में अधिक समय तक चलता है। दूध भाई कम समय में मतलब जल्दी खराब हो जाए, लेकिन उनका पनीर बना दिया तो काफ़ी समय तक चलता है, ठीक है। कुछ खाद्य पदार्थों के जैसे के लिए जैसे कुछ खाद्य पदार्थों के लिए जैसे जैतून, किण्वन एक अखाद्य या खराब स्वाद वाले भोजन को खाने योग्य या अधिक स्वादिष्ट बनाता है। तो ये एक प्रोसेस होता है, ध्यान रखेंगे, एक प्रक्रिया होती है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे, कई बार आ चुका है, ठीक है। वृद्धि और विकास की परिभाषा दोनों आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर दी, ध्यान से सुनेंगे। वृद्धि एवं विकास में डिफरेंस पहले जान लीजिए। जो वृद्धि होती है, ठीक है, वृद्धि करने या होने का अर्थ संख्या या आकार में बढ़ना है। ध्यान से सुनेंगे, वृद्धि का मतलब ये हुआ कि वृद्धि करने या होने का अर्थ संख्या या आकार में, कोई संख्या है या आकार में बढ़ना होता है, ठीक है, वृद्धि का मतलब। और जबकि विकास का अर्थ होता है किसी की क्षमता व जरूरतों को पूरा करने की ललक को बढ़ाने के साथ ही उनकी आवश्यकताओं को विधिक बनाना भी है, ठीक है, जो कि मात्र उनसे संबंधित न होकर सभी के लिए होती है, ठीक है। तो इस प्रकार आप लिखेंगे वृद्धि और विकास में डिफरेंस, ठीक है। वृद्धि और विकास की एक और परिभाषा जो आप लोग सुन सकते हैं, लिखा है कि कुछ विकास अवस्था विशेष में जाकर बंद हो जाता है जिसे वृद्धि कहते हैं, ठीक है। जबकि कुछ विकास पर, ठीक है, प्रकार्यात्मक स्वरूप का होता है जो अनवरत चलता रहता है, ठीक है। प्रस्तुत इकाई में आप वृद्धि एवं विकास के अर्थ एवं महत्व को समझ पाएंगे तथा विकास की विभिन्न विशेषताओं की जानकारी प्राप्त कर सकेंगे जब आप ये पीडीएफ नीचे वाली खोलेंगे। हालांकि हमें ये मेन मुद्दा जानना था बस, ठीक है।
और आपकी जानकारी के लिए बता दें, ये जो वृद्धि और विकास है ये एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, आप लोग कह सकते हैं। सिंपल सा अर्थ समझ लीजिए, यहाँ पर वृद्धि विकास का छोटा सा रूप है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार आप लिखेंगे उत्तर, ठीक है। और अगला प्रश्न भैया कह रहा है कि आनुवंशिक, ठीक है, आनुवांशिकता एवं वातावरण के निर्धारक बताइए। आनुवंशिकता का मतलब आप लोग समझते हैं, ठीक है, आनुवांशिक चीज़ें यानी कि जो आपके बाबा दादा से आपके चली आ रही हैं, यानी कि पीढ़ी दर पीढ़ी चली आ रही है, ठीक है। तो आनुवंशिक लक्षण होते हैं, जैसे कि आपके, ठीक है, आपके मान लीजिए पिताजी के पिताजी के पिताजी थे, ठीक है, तो उनकी जो मतलब कि मान लीजिए कि आपके पिताजी हैं, ठीक है, तो उनके पिताजी यानी कि आपके दादा यानी कि बाबा जी, ठीक है, तो आपके बाबा जी की आपकी शक्ल जो होगी, अगर आप उनके नाती जिसको बोलते हैं, नाती या पोते हैं, तो उनसे उनकी शक्ल थोड़ी बहुत मैच करेगी, ठीक है, कुछ ना कुछ, चाहे वो आँख मैच करे, चाहे फेस मैच करे, चाहे फिर वो हाइट मैच करे, यानी कुछ ना कुछ आपको मैच करेगा, ठीक है। तो वही होता आनुवंशिक जो दर पीढ़ी दर चला आता है, ठीक है, तो इसे बोलते हैं। ओके, अगला प्रश्न है कि भैया पूर्व प्रसव विकास क्या है? तो पूर्व प्रसव विकास के बारे में आप लोग आपको बताने की आवश्यकता नहीं, आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ओके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लेकिन फंसेगा एग्जाम में पक्का, ठीक है। ओके, ये दो मतलब कि ये आप लोग पढ़ लीजिएगा। ओके, अगला प्रश्न है कि मानव विकास अध्ययन की आवश्यकता, मानव विकास अध्ययन की आवश्यकता, ये भी वो पॉपुलर क्वेश्चन कई बार परीक्षा में आ चुका है, इस बार भी आने की उम्मीद पूरी हंड्रेड परसेंट तैयार कर लीजिएगा। मानव विकास अध्ययन की आवश्यकता बहुत ज़रूरी है, अगर मानव विकास हो रहा तो उसके बारे में अध्ययन अध्ययन करना जरूरी है कि भैया वो कैसे कैसे बढ़ रहा है, कैसे कैसे उसका विकास हो रहा है, तो उस चीज़ के बारे में जानकारी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि शस्यावस्था, जो कि हमेशा क्वेश्चन आता ही आता है, ये पॉपुलर क्वेश्चन तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उसके अलावा कुछ और क्वेश्चन जो कि हम आपको बता दे रहे हैं, जैसे कि पाचन संस्थान का सचित्र वर्णन कीजिए, मतलब पाचन के बारे में आपको पढ़ लेना, ठीक है, श्वसन के बारे में पढ़ लेना है, ठीक है, ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। ओके, आहार वर्गीकरण यानी कि जहाँ से आप लोग भोजन मतलब खाते हैं तो इसका वर्गीकरण कहाँ पे कहाँ कैसे जाता है, उसके बारे में आपको लिखना बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भैया कह रहा है कि आहार के शारीरिक कार्य यानी कि जो आप भोजन मतलब खाते हैं, कुछ भी खाते हैं तो वो आपके शरीर में जाके, ठीक है, वो शारीरिक कार्य किस प्रकार वो कार्य में डिवाइड होता है उसके बारे में लिखना है। यानी कि आप लोग मान लीजिए कुछ मतलब जो खाते हैं आप लोग उसका शरीर में आपके क्या कार्य होता है, ठीक है। जैसे कि आप लोग फ्रूट्स खाते हैं, ड्राई फ्रूट्स खाते हैं, भोजन खाते हैं, हरी सब्जियां खाते हैं, तो उसका क्या यूज है आपके शरीर में, उसका क्या कार्य है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार आ चुका तो जरूर इस पर फोकस करके जाएंगे ताकि आपके एग्जाम में आपको सफलता जरूर मिले। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप लेवल कैटेगरी का क्वेश्चन, ठीक है। अगला प्रश्न भाई आपके मानव विकास से संबंधित है। मानव विकास की विभिन्न अवस्थाएं यानी कि मानव विकास जो है उसकी बहुत सारी अवस्थाएं भैया। विकास का मतलब पहले स्टेप वन रहेगा छोटा, फिर बड़ा, फिर इसी तरह बढ़ता बढ़ता, ठीक है। उसके जो विकास है वो दिन मतलब दिन प्रतिदिन और समय के अकॉर्डिंग वो अवस्थाएं बदलती रहती हैं, तो उन अवस्थाओं के बारे में लिखना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है। और अगला टॉप लेवल का गारंटी वाला क्वेश्चन जो कि फंसता ही हमेशा, मैंने देखा जब जब पेपर देखा तब तब ये प्रश्न फंसा है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप लेवल का क्वेश्चन है कि गर्भावस्था के लक्षण एवं समस्या होती है, यानी कि जब मान लीजिए कोई महिला प्रेग्नेंट हो जाती है फिर, ठीक है, तो उसके बाद उसके क्या कुछ चीज़ें लक्षण होते हैं, ठीक है, या आप लोग देखते नहीं कुछ चीज़ें दिखने लगती हैं, ठीक है, तो वो लक्षण आपको बताने। उसके बाद उस समय यानी गर्भावस्था में कौन कौन सी समस्याओं का सामना करना पड़ता है उन सभी के बारे में आपको लिखना है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है ये, आपकी करीब करीब पाँच से या फिर दस नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। तो सिंपल सा बात है, आप लोग समझती होंगी और आप जानती भी होंगे अच्छे से, आप लोग तैयार भी कर लेंगे, कोई टेंशन लेने वाली बात बात नहीं है, ठीक है। बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है। अगला भैया प्रश्न कह रहा है कि बच्चों के शारीरिक व गत्यात्मक विकास के बारे में लिखिए। ये भी कई बार परीक्षा में आ चुका है, यानी कि जो बच्चे होते हैं उनके जो शारीरिक और जो उनका गत्यात्मक, यानी कि जब भाई स्टेप स्टेप भाई पहले शरीर का विकास होता है, फिर फिर धीरे धीरे उनके माइंड का विकास होता है, फिर धीरे धीरे वो समझने लगते हैं, फिर वो सोचने की क्षमता भी बढ़ जाती है, ठीक है। तो उस स्टेप बाय स्टेप आपके बच्चों के बारे में कैसे कैसे उनका विकास होता है शारीरिक रूप से और प्लस उनके माइंडली, ठीक, माइंड वाला, तो उसके बारे में थोड़ा परिचय आपको लिखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भैया बच्चों के सामाजिक व संवेगात्मक विकास के बारे में बताइए, ठीक है। ये इतना महत्वपूर्ण है, लेकिन बच्चों से जुड़ा एक क्वेश्चन फंसेगा, वो ज़्यादातर शारीरिक और माइंड वाली बातों से जुड़ा क्वेश्चन फंसता है, यानी कि शारीरिक विकास और उसके दिमाग का विकास, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन फंसते हैं। तो इसी प्रकार का आपको परीक्षा में मॉडल पेपर देखने को मिलेगा। अगर इसमें दिए गए सभी प्रश्नों का उत्तर आप तैयार करके जाते हैं तो मुझे इतनी उम्मीद है कि आप लोग का पचहत्तर नंबर का पेपर होगा, तो आप बेसिक कम से कम तीस से पैंतीस नंबर के प्रश्न जो है इस वीडियो से फंसेंगे। बाकी आपको अपनी क्वेश्चन बैंक इंटरनेट पे, गूगल पे सर्च करके पढ़ लेना है, जिसमें जितना बोलना रहता है उतना ही बोलते हैं। जिसमें पचहत्तर में साठ बोला मतलब बोलते हैं उसमें साठ, जिसमें पचास बोलते हैं पचास, जिसमें तीस बोलते हैं उसमें तीस, ठीक है। ये नहीं कि हम आपको इसमें बता दें कि ये तैयार करके जाइए कि आपके सत्तर में सत्तर पक्के हो जाएंगे। झूठ बोल के आपको दिलासा मुझे नहीं देने की ज़रूरत है और ना मुझे आता है। मुझे इतना भरोसा है कि तीस से पैंतीस नंबर की हेल्प मिलेगी इस मॉडल पेपर को आप सॉल्व करके जाएंगे तो, ठीक है। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग तैयार करेंगे और इन सभी प्रश्नों का उत्तर आप गूगल पे से लगभग लगभग प्रश्नों का उत्तर आप सभी जानती हैं, बाकी जिनका नहीं मालूम है वो आप गूगल कर लेंगे, ठीक है, गूगल पर सर्च कर लेंगे, मिल जाएगा, ठीक है। धन्यवाद।